नमस्कार साथियों, SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर। आज हम बात करने वाले हैं भारत और नेपाल संबंध के बारे में। ये आपके इंटरनेशनल रिलेशन विषय से जुड़ता है। साथ ही साथ आप ये भी ध्यान रखेंगे भारत और उसके पड़ोसी देश या पड़ोसी देशों के साथ संबंध इत्यादि। अब ये क्या बात है, कौन-कौन सी बातें इसमें आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। दरअसल संक्षेप में हम भारत और नेपाल के संबंधों की पृष्ठभूमि से लेकर के अभी तक की स्थिति को बताने की कोशिश करेंगे, इसमें उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखें, आप लोगों के लिए ये लगा दिया गया है, अर्थात जो पेपर में प्रकाशित हुआ है उसको हम यहाँ पर शो कर रहे हैं ताकि ये पता चल जाए कि हाँ ये करंट में न्यूज़ रही है। अब बात हमें ये समझना है कि जो पुष्प कमल दहल हैं, जो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं, दरअसल वो कुछ दिनों के लिए भारत की यात्रा पर रहे। अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने भारत से अपील की कि उन्होंने जो दो अपने देश में एयरपोर्ट, नए एयरपोर्ट बनाए हैं चीन की सहायता से, उस एयरपोर्ट के माध्यम से जो जहाज़ें उड़ान भरती हैं उन जहाज़ों के लिए रास्ता भारत दे। भारत इस चीज़ को लेकर के सशंकित था कि अगर हम इनको रास्ता देते हैं तो भारत के लिए दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जो दो पोर्ट हम कह रहे हैं एयरपोर्ट, उसका निर्माण, एक का निर्माण चीन के सहयोग से हुआ है और दूसरे का निर्माण चीन की कंपनी के द्वारा किया जा रहा है। तो यहाँ पर देखें, दोनों प्रधानमंत्रियों की मुलाकात हुई, अर्थात भारत और नेपाल के। एयर रूट के लिए समझौता हुआ, दो नए हवाई अड्डे का निर्माण किया गया है, एक का नाम है भैरवा और दूसरे का नाम है पोखरा। अब जैसा कि मैंने बताया कि दोनों चीन के द्वारा बनाया जा रहा है। स्वाभाविक सी बात है, अगर इस मार्ग से होकर के, मतलब यहाँ से होकर के भारत के रास्ते उड़ान भरी जाती है तो भारत की सुरक्षा चिंताएं यहाँ बढ़ती हैं, क्योंकि इनके माध्यम से चीन निगरानी कर सकता है। न केवल निगरानी कर सकता है बल्कि अपनी पहुंच भी भारत के काफ़ी करीब तक स्थापित कर सकता है नेपाल के माध्यम से। स्वाभाविक है, भारत की चिंता, अपनी सुरक्षा चिंताएं अलग हैं और भारत इस आधार पर रास्ता नहीं देने की बात कर रहा था। बहरहाल जो भारत के प्रधानमंत्री हैं उन्होंने ये कहा कि हम इस पर विचार करेंगे। हालांकि कुछ जो न्यूज़पेपर हैं वो ये कह रहे हैं कि समझौता हो चुका है और समझौते के तहत बात ये हो गई है कि एक निश्चित अंतराल पर, अर्थात ऊंचाई पर ही अगर नेपाल के विमान उड़ान भरेंगे तो भारत उनको रास्ता दे देगा। शर्तों के साथ भारत ने सहमति दे दी है। अब इन बातों को लेकर के एक तरफ ये कहा जा रहा है जो ये प्रधानमंत्री हैं नेपाल के, इनका कहना है ये है कि उनकी भारत जो यात्रा थी वो सफल रही और वहाँ के जो विदेश मामलों के विशेषज्ञ हैं, मतलब नेपाल के, उनका कहना है कि दरअसल यहाँ पर तकनीकी पक्षों को समझना होगा। और तकनीकी पक्ष ये कहते हैं कि जितनी नीचे अर्थात कम ऊंचाई पर नेपाल के विमान उड़ान भरेंगे तो इसका मतलब ये है कि दुर्घटना संभावित है, दुर्घटना हो सकती है, भारत ने इनको ठग दिया है, ऐसा कहा जा रहा है। अब इन्हीं सभी बातों को लेकर के जो द हिंदू में खबर प्रकाशित हुई है उसमें ये बातें कही गई हैं, बताई गई हैं कि दोनों देशों के संबंधों की पृष्ठभूमि क्या रही है और किस तरह से दोनों देश आगे बढ़े हैं, कब कब किस विषय को लेकर के और किन किन क्षेत्रों में क्या क्या विवाद है। तो उन विवादों को और विवादों के साथ साथ हम बिल्कुल शुरू से लेकर के चलेंगे। परिचय की बात करें तो नेपाल एक बफर स्टेट के रूप में काम करता है और बफर स्टेट की हम बात करेंगे तो ये उत्तर पूर्वी क्षेत्र देखेंगे तो उत्तर पूर्वी क्षेत्र ये पूरा चीन से घिरा हुआ है। यहाँ पर ये जो है चीन की बाउंड्री है और इस तरफ से आप देखेंगे ये तीन तरफ से नेपाल भारत से घिरा हुआ है। तो दोनों देशों के मध्य ये जो क्षेत्र है, मतलब देश है, इसकी अवस्थिति, इसी को हम कहते हैं ये बफर स्टेट है। बफर स्टेट इसलिए है, कभी आक्रमण की स्थिति होती है या युद्ध की स्थिति होती है तो डायरेक्ट यहाँ से चीन भारत पर आक्रमण नहीं कर सकता, उसे पहले नेपाल को क्रॉस करना पड़ेगा या नेपाल की अनुमति लेकर के क्रॉस करना पड़ेगा और तब तक भारत के पास तैयारी करने का पर्याप्त अवसर होगा अगर ऐसी स्थितियां उत्पन्न होती हैं तब। तो एक तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जो नेपाल है भारत के किन किन राज्यों को स्पर्श करता है, अर्थात भारत के कौन से राज्य आप ऐसे भी कह सकते हैं नेपाल के, नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। उत्तराखंड है, उत्तराखंड के साथ साथ उत्तर प्रदेश है, बिहार है, यहाँ पर आप देखेंगे वेस्ट बंगाल जो यहाँ तक है, ठीक है, वेस्ट बंगाल के साथ साथ आपको यहाँ पर सिक्किम दिखाई देगा। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच ऐसे राज्य हैं भारत के जो नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। स्वाभाविक सी बात है कि यह एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, अर्थात दोनों तरफ से यह स्थल से अवरुद्ध है। इसकी कोई भी बाउंड्री या कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जो समुद्र को स्पर्श करता है। ऐसे देश को हम लैंड लॉक्ड या भू आबद्ध देश कहते हैं या क्षेत्र भी कह सकते हैं, अगर कोई क्षेत्र विशेष की बात हो तो। बहरहाल हम देश की बात कर रहे हैं तो भू आबद्ध देश है। अब यहां पर देखिए नेपाल के पास दो ऑप्शन हैं। दो ऑप्शन कौन-कौन से हैं? अगर इसको व्यापार करना है या फिर अपनी आर्थिक गतिविधियों को संचालित करना है तो या तो वो भारत में आएगा या फिर नेपाल में जाएगा, और इसी आधार पर नेपाल की विदेश नीति का निर्धारण होता है।
कैसे निर्धारण होता है? तो नेपाल का ये कहना है, अर्थात उसकी विदेश नीति में यह पहलू शामिल है कि दोनों देशों में जो मजबूत हो या जिससे लाभ अधिक हो या जिसकी स्थिति बेहतर हो उसको खुश रखो, उससे अपने संबंध को बेहतर रखो। स्वाभाविक सी बात है कि भारत के मुकाबले चीन की स्थिति आर्थिक मामलों में ज़्यादा मजबूत है। अब ऐसे जनसंख्या के मामले में नहीं कहा जा रहा है, क्योंकि जनसंख्या के मामले में हम चीन को पीछे छोड़ चुके हैं। कुछ ही दिन पहले आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा। तो यहाँ पर अगर बात करें तो भारत के रास्ते लगभग बासठ प्रतिशत अपनी आर्थिक गतिविधियों का संचालन नेपाल करता है, क्योंकि यही इसके पास रास्ता है। यहाँ से ये जाकर के किसी भी देश के साथ या अर्थात यहाँ पर कनेक्ट होगा और कनेक्ट होकर के बाकी देशों के साथ ये व्यापार कर सकता है। अब इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए बी बी I N एक परियोजना भी शुरू की गई है, बी बी I N, ठीक है। यहाँ पर बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, ये एक समझौता है और इस समझौते के तहत ये किया गया है कि हम इस पर काम करेंगे और एक आवागमन का मार्ग सुनिश्चित होगा। लेकिन भूटान ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किया है, भूटान अभी इसके लिए तैयार नहीं है, इत्यादि बातें। इसके बारे में हम आगे चल कर के बात करेंगे। बहरहाल यहाँ पर समझ लें तो जो नेपाल की स्थापना की बात होती है कि इसकी स्थापना किसने किया था, तो सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में आधुनिक नेपाल के जो निर्माता हैं वो पृथ्वी नारायण शाह को माना जाता है। इनकी खुली सीमा है। खुली सीमा किसकी? अर्थात भारत और नेपाल की खुली सीमा है। इन सभी राज्यों की बात कर लीजिए, अर्थात आप बिना पासपोर्ट के विदेश घूम सकते हैं, विदेश की यात्रा कर सकते हैं। यहाँ जाने के लिए कोई भी पासपोर्ट या वीज़ा की आवश्यकता नहीं होती है। आप आराम से जा कर के घूमिए, वहाँ पर पूरा जो कुछ भी आपको खरीदना है या बेचना है खरीदिए, बेचिए और फिर शाम तक अपने घर चले आइए। कोई दिक्कत नहीं है, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। नेपाल एक ऐसा देश है जिसे लीगली भारत को गाली देने का अधिकार है। गाली देने का अधिकार शादी विवाह में आप लोगों ने देखा होगा कि अगर दूल्हा पक्ष है या दुल्हन पक्ष है, जहाँ पर भी जो जाता है तो गालियाँ दी जाती हैं। तो उस गाली की मैं बात कर रहा हूँ। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, दरअसल जो सीता माता, रामायण आप लोगों ने देखा होगा, यहाँ से बिलोंग करती थी और राम जी अयोध्या से। तो इन दोनों का जो विवाह हुआ था, आज के संदर्भ में हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय विवाह हुआ था और इस आधार पर भारत के लिए नेपाल ससुराल है और नेपाल को इस आधार पर गाली देने का अधिकार है, लीगली गाली देने का अधिकार है। तो ये बात आप लोगों ने समझ लिया। दोनों देशों की जो सीमा है 1850 किलोमीटर लंबी है। अवस्थिति की बात करें, अर्थात नेपाल भारत के किस क्षेत्र में अवस्थित है, किस हिस्से में अवस्थित है, तो भारत के उत्तर पूर्व में, ये उत्तर पूर्व में अवस्थित है।
नेपाल की विदेश नीति, जैसा कि मैंने कहा कि ज़्यादा बलवान जो भी हो उसे खुश रखने की नीति पर नेपाल काम करता है। इसी से संबंधित जब बातों को हम देख रहे हैं तो भारत के लिए नेपाल महत्वपूर्ण क्यों है और नेपाल के संबंध में हमारे पहले प्रधानमंत्री थे और राष्ट्रपति थे, उन्होंने क्या कहा है, यहाँ पर सबसे पहले इनकी बात कर लेते हैं। इन्होंने कहा था कि भारत और नेपाल के मध्य कोई भी ऐसा समझौता तो नहीं हुआ है, लेकिन समझौता भले ही ना हुआ हो, नेपाल पर अगर कोई देश आक्रमण करता है तो इसका मतलब यह है कि भारत अपने ऊपर आक्रमण मानेगा और उस आक्रमण में नेपाल की तरफ से भारत हस्तक्षेप करेगा। ये बात उन्होंने कहा। दूसरी बात, जब हम राजेंद्र प्रसाद जी की बात कर रहे हैं तो इन्होंने ये कहा था कि जो नेपाल है, नेपाल की शांति और सुरक्षा, उसी के शांति और सुरक्षा पर भी भारत की शांति और सुरक्षा निर्भर करता है। अगर नेपाल पर कोई खतरा उत्पन्न होता है तो इसका मतलब ये है कि वह भारत पर भी खतरा है, भारत की शांति और सुरक्षा के लिए खतरा उत्पन्न कर रहा है। और इसलिए उन्होंने यह भी कहा, आगे वो कहते हैं कि नेपाल का जो मित्र होगा वो भारत का मित्र होगा और नेपाल का जो शत्रु होगा वो भारत का शत्रु होगा। तो ये इसके इम्पोर्टेंस को बताता है। दरअसल ये राजेंद्र प्रसाद जी यहाँ पर गए थे 1956 में, उस दौरान नेपाल की यात्रा पर गए थे, उस दौरान उन्होंने कहा था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1950 में ये बात कहा था। उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो उन्नीस सौ उनचास की घटना को थोड़ा आप याद करेंगे अगर इंटरनेशनल रिलेशन आपने पढ़ा है। उस दौरान हुआ क्या था, दरअसल उन्नीस सौ उनचास में साम्यवादी क्रांति होती है चीन में और उस साम्यवादी क्रांति की बदौलत यहाँ पर जो स्थिति आप देखेंगे इससे पहले वाली, अर्थात हमने जो मैप देखा था, यहाँ पर मैप देख लीजिए, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। ये जो लिखा गया है चीन तिब्बत, पहले ये क्षेत्र तिब्बत था, तिब्बत पर चीन ने 1950 में अधिकार कर लिया, साम्यवादी क्रांति हुई और साम्यवादी क्रांति के बाद ये स्थिति देखने को मिली। तो जो उन्नीस सौ उनचास की स्थिति है उस समय जैसे ही तिब्बत पर चीन का अधिकार हुआ, चीन नेपाल की सीमा तक पहुंच गया और जब ये स्थिति देखने को मिली तो यूएसए की नेपाल में रुचि बढ़ गई और न केवल रुचि बढ़ी, भारत नेपाल एक शांति और मित्रता संधि होती है और ये कब हुई, 31 जुलाई 1950 में। साथ ही साथ जो नेपाली नागरिक थे उनको समान सुविधाओं और अवसरों का लाभ शांति और मित्रता संधि जो 1950 में हुई थी भारत और नेपाल के मध्य, इसी के आधार पर नेपाली नागरिकों को भारत में कहा गया कि समान सुविधाओं और अवसरों का लाभ दिया जाएगा। अच्छा, यहाँ तक तो बातें समझ में आ गई। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि ये बताती है भारत और नेपाल की जो दोनों देशों के मध्य संबंध हैं और दोनों देशों के मध्य संबंध किस किस प्रकार के हैं। यहाँ पर देखें भौगोलिक संबंध हैं ही, साथ ही साथ जब अखंड भारत की बात करते हैं उस समय आप देख सकते हैं ऐतिहासिक संबंध हैं दोनों देशों के। सांस्कृतिक संबंध, जैसा कि मैंने आपको बताया कि गाली देने का अधिकार है, वो सांस्कृतिक संबंध भी है। आर्थिक संबंध के बारे में मैंने आप लोगों को बताया कि बासठ प्रतिशत जो व्यापार होता है वो इसी भारत के रास्ते होता है। लगभग साठ लाख से अधिक, मैं एक लगभग की बात कर रहा हूं, वहां के लोगों को अर्थात नेपाल के लोगों को भारत में रोजगार मिलता है, यहां पर आकर के अपनी आर्थिक गतिविधियां संचालित करते हैं। विदेश नीति में भारत के विदेश नीति में नेपाल विशेष महत्व रखता है क्योंकि उसकी सुरक्षा भारत की सुरक्षा को प्रभावित करती है, उसकी शांति भारत की शांति को प्रभावित करता है, इसलिए यह विशेष महत्व रखता है। संबंध की बात करें तो जो शाक्य वंश से संबंधित थे, गौतम बुद्ध की बात करें, गौतम बुद्ध के बारे में आप लोगों ने सुना भी है, पढ़ा भी है, तो उनके समय से ये संबंध भारत और नेपाल के मध्य संबंध माना जाता है कि प्रगाढ़ रहा है। क्यों ऐसा माना जाता है? तो नेपाल में जो लुम्बिनी है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था और जन्म के आधार पर धार्मिक दृष्टिकोण से ये ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। जो लुम्बिनी है वो बौद्ध धर्म के जो महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल हैं उन धार्मिक स्थलों में से एक है, इसलिए हम वहाँ से जोड़ करके देख रहे हैं और अगर उससे भी पीछे जाएं तो हम रामायण से जोड़ करके तो देखते ही हैं। बौद्ध धर्म से हिंदू धर्म में ये बदलाव होता है, वहाँ पर बौद्ध धर्म का बड़े पैमाने पर प्रचार प्रसार हुआ। प्रचार प्रसार के बाद हम कई बार ये भी सुन चुके हैं कि नेपाल एक हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र बन गया है या हिंदू राष्ट्र को लेकर के बातें हो रही हैं। बहरहाल हम ये बात कर रहे हैं कि बौद्ध धर्म से हिंदू धर्म में ये जो बदलाव हुआ सात सौ पचास से लेकर के सत्रह सौ पचास ईस्वी में, और यहाँ पर कहा जाता है दोनों देशों के मध्य इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए रोटी बेटी का संबंध है। रोटी का संबंध इसलिए है क्योंकि अपनी आर्थिक गतिविधियों का अधिकांश हिस्सा नेपाल भारत से संचालित करता है, भारत में संचालित करता है। वहाँ के लोगों को भारत में रोजगार मिलता है। जब हम बेटी की बात कर रहे हैं तो बेटी का मतलब यह है कि जो सीमावर्ती राज्य हैं उन सीमावर्ती राज्यों का आपस में नेपाल में विवाह होता है, बिहार और बाकी जो क्षेत्र हैं वैवाहिक संबंध स्थापित होते हैं, इसलिए यहाँ पर बेटी का भी, और इसे कह दिया गया है कि बेटी और रोटी का संबंध है।
पहले से भी आप जोड़ करके देख सकते हैं, आज से भी जोड़ करके देख सकते हैं। तो यहाँ तक तो बातें समझ में आ गई। अब बात ये आती है कि दोनों देशों के मध्य विवाद कहाँ कहाँ पर है। तो एक जो विवाद है सुस्ता नदी विवाद। सुस्ता नदी ये बिहार के पश्चिम चंपारण जिले का एक भाग है। सुस्ता की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले का एक भाग है। अवस्थिति की बात करें तो गंडक नदी के तट पर यह अवस्थित है। साथ ही साथ विवाद का मुख्य कारण यहाँ पर यह माना जाता है कि जो गंडक नदी है उसका मार्ग लगातार परिवर्तित हुआ और परिवर्तित होने के साथ साथ इसे नेपाल में नारायणी के नाम से जाना जाता है। जो सीमा निर्धारित किया गया था इस सुस्ता नदी को लेकर के, और जैसे ही ये अपना मार्ग परिवर्तित करती है तो अगर मान लेते हैं थोड़े समय के लिए ये जो सुस्ता नदी यहाँ पर दिखाई दे रही है, यहाँ से इसने मार्ग परिवर्तित किया और मार्ग परिवर्तित दोनों के मध्य सीमा रेखा का निर्धारण करती है, थोड़े समय के लिए ऐसे समझिए, और इसको हमने क्या किया, ये अपना मार्ग परिवर्तित करके यहाँ चली आई। तो इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि हम इस क्षेत्र को छोड़ देंगे, हम इसको प्राकृतिक सीमा मानेंगे ज़रूर, मान सकते हैं, और तब इसको मान्यता दी जा सकती है जब यह नदी अपने पूर्व की स्थिति में रहे। लेकिन ऐसा तो है नहीं, ये मार्ग परिवर्तित करती रही है। इस बात को लेकर के दोनों देशों के मध्य विवाद है। पटना बिहार के पास गंगा में ये समाहित हो जाती है, अर्थात सुस्ता नदी की बात कर रहे हैं। एक तो ये बात है। अब यहाँ पर नेपाल का क्या दावा है सुस्ता नदी को लेकर के, वो ये कहता है कि यह लुम्बिनी प्रांत के पश्चिम में स्थित है सुस्ता क्षेत्र। साथ ही साथ नवलपरासी जिले के अंतर्गत यह जो ग्रामीण नगरपालिका है ये उसका भाग है। जो भारत है उसका कहना है ये है कि चम-, पश्चिमी चंपारण का भाग है, और इनका ये कहना है कि ये जो नवलपरासी जिला है उसके अंतर्गत आता है। अब इसी बात को लेकर के यहाँ पर और विवाद है। जो नेपाल है वो आरोप लगाता है कि सुस्ता में इतने हेक्टेयर से अधिक नेपाली भूमि पर भारत ने एकाधिकार कर लिया है या अधिकार कर लिया है, अवैध रूप से कब्जा कर लिया है। यहाँ पर कब्जा शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो इसका मतलब ही यही है कि अवैध रूप से किया गया है। और ये जो नारायणी वहाँ पर कहा जाता है, ये सुस्ता रिवर है, इसको आप देख सकते हैं। तो ये नेपाल का दावा है। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या बताती है कि जो सुगौली की संधि हुई थी वो 1816 में हुई थी। ये सुगौली की संधि क्यों हुई थी, क्या हुई थी, इस पर हम दो बार चर्चा करेंगे। दो बार चर्चा इसलिए करेंगे क्योंकि जब कालापानी क्षेत्र विवाद आएगा वहां पर भी इसकी चर्चा होगी। सुगौली की संधि के माध्यम से जो गंडक नदी है उसको अंतर्राष्ट्रीय सीमा माना गया था और उस अंतर्राष्ट्रीय सीमा के आधार पर ही नेपाल दावा करता है। लेकिन भारत का ये कहना है कि इसके मार्ग में परिवर्तन हो गया है, जो स्थान पहले इसका था अब वो स्थान बदल गया है, तो जो क्षेत्र नेपाल में चला गया है दरअसल वो भारत का भाग है और नेपाल का कहना है कि जो समझौता हुआ था उसी के आधार पर हम इसको मानेंगे।
नदी का पूर्वी भाग भारत, पश्चिमी भाग नेपाल का ये निर्धारित किया गया था। संधि के समय, संधि के समय बात की गई थी। सुस्ता नदी के पश्चिम में स्थित ये स्थिति बताई गई थी। गंडक नदी के मार्ग में लगातार बदलाव हुआ है। बदलाव के फलस्वरूप ये भारत दावा करता है कि वो क्षेत्र मेरा है। सुस्ता नदी के पूर्व की ओर कटान लगातार शुरू हुआ और यहाँ पर परिणाम ये हुआ कि नदी भारतीय हिस्से में प्रवाहित होने लगी और इसी आधार पर भारत दावा करता है। नेपाल 1816 के अंतर्राष्ट्रीय सीमा को आधार मानता है जो सुगौली के संधि के द्वारा निर्धारित किया गया था और भारत कहता है कि अब वो स्थिति नहीं रही है। तो यहाँ तक तो बातें आप लोगों ने समझ लिया। अब बात आती है कालापानी क्षेत्र विवाद। कालापानी क्षेत्र अगर इसकी भौगोलिक अवस्थिति की बात करें तो यह उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में स्थित है। यहाँ पर देखें, यहाँ आपको कालापानी क्षेत्र दिखाई देगा। ये जो क्षेत्र है उत्तराखंड के पिथौरागढ़ का हिस्सा माना जाता है। नेपाल का कहना है कि ये मेरा भाग है। ठीक है, अभी क्या स्थिति है यहाँ पर देखेंगे, ये कालापानी क्षेत्र है और यहाँ पर भी दिखाया गया है कालापानी क्षेत्र। ये काल जो कैलाश मानसरोवर यात्रा मार्ग है उससे 3600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। साथ ही साथ यह पिथौरागढ़ जिला, जैसा कि मैंने बताया, उसका भाग है भारत की तरफ से। उत्तर चीन, उत्तर में ये चीन से, पूर्व और दक्षिण में ये नेपाल से जुड़ा हुआ है। कहने का मतलब ये है, ये जो क्षेत्र है एक ट्रायंगल का निर्माण करता है। ट्रायंगल का मतलब ये है कि यहाँ पर तीन देश मिलते हैं। तीन देश कौन-कौन से? तो आप इसको अगर भारत मानते हैं, थोड़े समय के लिए इसको भारत मान लीजिए, इसे नेपाल मान लीजिए और इसे आप चीन मान लीजिए। और इसी वजह से जो उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई हुई भारत और चीन की, भारत ने नेपाल से बात करके इस क्षेत्र को अपने हिस्से में लिया था और उस समय नेपाल तैयार भी हो गया था, नेपाल ने भारत को दे दिया था। यहाँ पर 1960 में ही जो चीन की गतिविधियाँ देखी गई, उसी दौरान भारत ने नेपाल से बात करके और उस क्षेत्र में अपनी सैन्य चौकियाँ स्थापित किया। वजह साफ है, क्योंकि यहाँ पर जो भारत की स्थिति थी वो स्थिति काफ़ी ऊंचाई पर है और ऊंचाई पर होने की वजह से भारत की बढ़त चीनी सेना पर ज़्यादा थी, अर्थात भारत की सेना चीनी सेना को आसानी से टारगेट कर सकती थी। अगर ऐसी स्थिति नहीं होती और भारत पहले से इस पर पहल नहीं करता तो इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि जिस तरह से अन्य क्षेत्रों में चीन ने घुसपैठ किया था उसी तरह से उत्तराखंड में भी घुसपैठ हो सकती थी और भारत के लिए बहुत ज़्यादा विकट स्थिति हो जाती। तो इस क्षेत्र में भारत की मजबूत स्थिति थी क्योंकि भारत ऊंचाई पर था, वहां पर अर्थात कालापानी क्षेत्र में अपनी सैन्य चौकियां स्थापित किया। वर्ष उन्नीस के युद्ध की बात करें तो ये जो क्षेत्र है कालापानी क्षेत्र, उस पर किसका अधिकार था, किस पुलिस बल के द्वारा निगरानी या सेना के द्वारा निगरानी की जाती थी, तो भारत तिब्बत सीमा पुलिस का इस क्षेत्र में नियंत्रण था। पुलिस चौकियां भारत ने स्थापित किया। अब इसी से संबंधित कुछ और बातें ये जो आपको दिखाई देती है, यह ट्राइजंक्शन है। जैसा कि आप ये नेपाल देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, ठीक है, ये दारचूला है, ये उत्तराखंड, और उत्तराखंड के साथ साथ ये जो आप देख रहे हैं चीन का क्षेत्र है। इसीलिए अब यहाँ पर थोड़ी बात करें तो lowest point 11,980 feet, highest point ये रहा। Nepal has two trijunctions with India and China, the one in disputed now Lipulekh in Kalapani at the border of Uttarakhand with Nepal. तो ये बातें यहाँ पर बताई गई हैं, यहाँ से चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो रही होंगी। तो ये आप लोगों ने देख लिया। साथ ही साथ अगर बात करें इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या कहती है, तो 1814 में जो ब्रिटिश इंडिया अर्थात जो ब्रिटिशर्स भारत पर उस समय शासन कर रहे थे, उस दौरान नेपाल इसके अधीन तो नहीं रहा, अर्थात अंग्रेजी शासन के अधीन तो नहीं रहा, लेकिन यहाँ पर कई बार दोनों के मध्य युद्ध की स्थिति बनी। और युद्ध की स्थिति जब 1814 की हम बात कर रहे हैं तो उस दौरान जो ब्रिटिश इंडिया और नेपाल के मध्य युद्ध हुआ था, अर्थात गोरखाओं के मध्य, उसमें ब्रिटिशर्स की जीत हुई थी, अर्थात ब्रिटिश इंडिया की जीत हुई थी। और उसी के परिणाम स्वरूप अब ये हुआ कि इसको हम किसी ऐसे स्थान पर पहुंचाते हैं, अर्थात ये युद्ध तो हमने जीत लिया, फिर उस युद्ध को जीतने के बाद 1816 में सुगौली की संधि होती है जो दोनों के मध्य होती है, अर्थात ब्रिटिश इंडिया और नेपाल के मध्य होती है। इसी समझौते के तहत नेपाल के सीमा का निर्धारण किया गया और नेपाल के सीमा का जो निर्धारण किया गया था, नेपाल के पश्चिमी सीमा को महाकाली नदी का माना गया। जो हम कालापानी क्षेत्र की बात कर रहे हैं वहाँ पर एक महाकाली नदी बहती है, उसकी बात की जा रही है कि नेपाल का जो पश्चिमी सीमा होगा वो महाकाली नदी होगी और जो पूर्वी सीमा होगी वो मोची नदी होगी। दो बातें यहाँ पर ध्यान रखनी है। ब्रिटिश नियंत्रण की बात करें इसी युद्ध के दौरान, अर्थात जो 1814 का जो युद्ध हुआ था और 1816 में जो सुगौली की संधि हुई थी, उस संधि के तहत ब्रिटिशर्स का या ब्रिटिश का नियंत्रण सिक्किम पर हो गया, गढ़वाल और कुमायूं पर हो गया। विवाद का मूल कारण ये है कि जो महाकाली नदी है इसके स्रोत का पता लगाना अभी भी असंभव है। लगातार ये भी अपना मार्ग बदल रही है, इस वजह से जो यथास्थिति है, अर्थात ये जो कहा गया है उसकी पश्चिमी सीमा, नेपाल की जो पश्चिमी सीमा है, यहाँ पर हम देख पाएंगे, यहाँ पर जो नेपाल की पश्चिमी सीमा है उसको लेकर के बात होने लगी कि वो कहाँ है, क्योंकि हम उसके स्रोत का तो पता लगा नहीं पा रहे हैं और अंग्रेजों ने ये बात निर्धारित कर दिया था उस समय 1816 की संधि के तहत।
अब समस्या यहीं पर है और इसी बात को लेकर के दोनों देशों के मध्य विवाद होता है। नेपाल का ये कहना है कि यहाँ पर जो सैन्य चौकियाँ भारत के द्वारा बना ली गई हैं, समय के साथ अब उसे हटा ली जानी चाहिए। वो दरअसल नेपाल का संप्रभु क्षेत्र है और नेपाल का ही उस पर अधिकार होना चाहिए। ठीक है, दोनों देश स्वयं के दावे करते हैं, अर्थात भारत भी अपना मानचित्र जारी करके ये कहता है कि कालापानी क्षेत्र मेरा है और नेपाल भी अपने मानचित्र के माध्यम से कहता है कि कालापानी क्षेत्र उसका है। अब यहाँ पर डिस्प्यूट की स्थिति अभी भी बनी हुई है। अब बात कर ले 2019 की, तो 2019 में भारत सरकार ने अपना एक नया राजनीतिक मैप जारी किया। उस राजनीतिक मैप में लिपुलेख और लिम्पियाधुरा उन सबको शामिल करते हुए कालापानी क्षेत्र को अपने हिस्से में दिखा दिया था भारत ने, और दिखाने के बाद वहां से विरोध हुआ। फिर नेपाल की तरफ से एक मैप जारी हुआ, उसमें भी दिखाया गया कि वह क्षेत्र उसका है। विरोध की स्थिति बनी रही और ये सब बातें होती रही। इसको लेकर के नेपाल में आंदोलन भी हुआ कि भारत ऐसा कैसे कर सकता है इत्यादि बातें। और वहाँ पर जो उस समय प्रधानमंत्री थे केपी शर्मा ओली, उन्होंने एक संवैधानिक संशोधन को भी प्रस्तावित किया और संवैधानिक संशोधन को प्रस्तावित करके यह सुनिश्चित करने का काम किया कि जो मैप है उसको सही माना जाए इत्यादि इत्यादि बातें। अगर वो ऐसा कर लिया जाता तो फिर भारत के लिए समस्या हो जाती। अभी ये स्थिति बरकरार है, अर्थात विवाद की स्थिति अभी भी बरकरार है। भारत का कहना है कि ये क्षेत्र मेरा है। अंग्रेजों द्वारा यहाँ पर, अर्थात जो हम कालापानी क्षेत्र की बात कर रहे हैं, चीन उस समय धीरे-धीरे सक्रिय हो रहा था और सक्रिय होने को ध्यान में रखते हुए जो अंग्रेज थे उन्होंने क्या किया, सीमा का पुनः निर्धारण किया। किसकी सीमा का? उस समय ब्रिटिश भारत और नेपाल की सीमा का दोबारा से निर्धारण किया और ये किया 1860 में। क्यों किया? चीन की सक्रियता को देखते हुए। जो महाकाली नदी है, लिपुलेख के पास इसके सीमा का निर्धारण किया गया और ब्रिटिश मैप में तीन क्षेत्रों को शामिल कर लिया गया। जो क्षेत्र पहले बताए गए थे कि यह नेपाल के हैं, बाद में अर्थात 1860 में अंग्रेजों ने अपने मैप में लिम्पियाधुरा, कालापानी और लिपुलेख इन तीनों को दिखाना शुरू कर दिया। यह स्थिति केवल 1860 तक नहीं रही, हालांकि ये हो रहा है चीन की सक्रियता को ध्यान में रखते हुए, लेकिन यह स्थिति 1947 तक, अर्थात ये मानचित्र जो अंग्रेजों ने बनाया था वो 1947 तक बरकरार रहा और इसी को भारत आधार मानता है। अब यहाँ पर देखें, वर्ष 1960 की बात करें तो भारतीय सेना की चौकियां सीमा के करीब स्थापित की गई थी, क्योंकि उस समय पता चल गया था कि लगातार चीन सक्रिय हो रहा है और चीन सक्रिय होने के साथ-साथ भले ही हम उन्नीस सौ चौवन में एक पंचशील समझौता कर लिए थे और उसका हम पालन कर भी रहे थे, लेकिन चीन की तरफ से उसका पालन नहीं किया जा रहा था। 1990 तक ये स्थिति स्थापित रही। जो हम कालापानी क्षेत्र की बात कर रहे हैं उस क्षेत्र में भारत की सैन्य चौकियां बनी रही।
अब नेपाल में क्या हुआ, नेपाल में हालांकि ये तो कहा जाता है उन्नीस सौ इक्यावन में ही वहाँ पर लोकतंत्र की स्थापना हो गई थी, लेकिन लगातार वहाँ पर विरोध प्रदर्शन देखा गया दो हज़ार छह में, दो हज़ार आठ में, अंततः दो हज़ार पंद्रह में नया संविधान बना। चुनाव वगैरह होने के बाद वहाँ पर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था स्थापित हो गई। अब लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था स्थापित हुई, हालांकि वहाँ का जो संविधान है वहाँ के संविधान में कुछ प्रावधानों को लेकर के, मधेसियों को लेकर के, कई और बातों को लेकर के भारत का विरोध था, वो विवाद हम बाद में देखेंगे। बहरहाल यहाँ पर हम ये बात कर रहे हैं कि नेपाल में लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना हुई और उस सरकार ने अठारह सौ सोलह के आधार पर, अर्थात सुगौली की जो संधि थी उस संधि के आधार पर यह कहा कि जो भारत और नेपाल है, भारत प्लस नेपाल, इसकी सीमा का निर्धारण किया जाए। यहाँ पर कब हो रहा है? जब नेपाल में लोकतांत्रिक सरकार स्थापित हो रही है तब। स्वाभाविक सी बात है, जब हम लोकतांत्रिक सरकार की बात कर रहे हैं तो इससे पहले की स्थिति वहाँ पर राजतंत्र की थी, जिसके खिलाफ बड़े पैमाने पर विरोध हुआ था और फिर वहाँ पर लोकतंत्र स्थापित हुआ था। हाल के कुछ वर्षों में अगर बात किया जाए कि कौन-कौन से विवाद दोनों देशों के मध्य रहे हैं, तो बात ये हुई थी कि मई दो हज़ार पंद्रह में भारत और चीन के मध्य व्यापार के लिए समझौता हुआ था और इस समझौते के माध्यम से यह सुनिश्चित किया गया था कि जो दोनों देशों के मध्य व्यापार होगा वो लिपुलेख दर्रे के माध्यम से होगा। और लिपुलेख, हमने तीन क्षेत्रों की बात की थी, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और कालापानी क्षेत्र। तो ये अठारह सौ साठ में अंग्रेजों ने अपने मैप में शामिल कर लिया था, जो उन्नीस सौ सैंतालीस तक चल रहा था। अब जैसे ही ये समझौता हुआ, हालांकि दोनों देशों ने गलती ये की, मतलब भारत और चीन की बात कर रहे हैं जो दो हज़ार पंद्रह में समझौता हो रहा है, मोस्ट ऑफ हम भारत की बात कर रहे हैं। भारत ने इस समझौते को लेकर के ना तो नेपाल से कोई बात किया और ना ही उसको विश्वास में लेने की कोशिश की। अब स्थिति ये हुई, ये तो बात हो गई, लेकिन नवंबर दो हज़ार उन्नीस में भारत ने जो अपना नया मैप जारी किया था उसमें इन तीन क्षेत्रों को भारत का हिस्सा बताया गया और इसी को लेकर के फिर उधर से विरोध हुआ। आठ मई दो हज़ार बीस इंडो नेपाल सीमा इस क्षेत्र से सटे हुए रोड के निर्माण पर जो नेपाल है उसने आपत्ति प्रकट कर दी कि भैया आप ऐसे कैसे यहाँ पर जो ये लिपुलेख के रास्ते होते हुए जो व्यापार की बात की जा रही है, इस मार्ग को आप कैसे सुचारू रूप से चला सकते हो और कैसे निर्माण कर सकते हो, ये क्षेत्र मेरा है। तो यहाँ पर ये जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है कालापानी क्षेत्र, और ये जो पूरा लिपुलेख आप देख रहे हैं, लिम्पियाधुरा देख रहे हैं, ये मैप आपके सामने है।
यहाँ पर स्थिति ये हुई कि नेपाल अपना पक्ष रखने लगा और नेपाल ने ये कहा, ये जो आप देख रहे हैं ये वाला क्षेत्र 1816 की संधि है, यही सीमा रेखा का आधार है, कोई और आधार नहीं है। जो 1860 की बात भारत करता है उसको ये नहीं मानता। महाकाली नदी को नेपाल अभी भी अपनी पश्चिमी सीमा मानता है। साथ ही साथ नेपाल सरकार ने ये कहा 1860 से लेकर के 1990 तक यहाँ पर कोई भी लोकतांत्रिक सरकार नहीं थी, अर्थात वहां पर राजतंत्र स्थापित था। नेपाल की बात की जा रही है। और चूंकि राजतंत्र स्थापित था, स्वाभाविक है कि ऐसी स्थिति में राजतंत्र का मतलब राजा जो चाहेगा वही करेगा, अर्थात राजा द्वारा कही गई बात ही कानून होगा, उसमें राजा की जो जवाबदेहिता है वो जनता के प्रति नहीं है। तो लोकतंत्र जो आधुनिक संदर्भ में हम देखते हैं उस लोकतंत्र की स्थिति राजतंत्र में नहीं देखी जाएगी। स्वाभाविक सी बात है, जन भागीदारी या जनता का मत इसमें शामिल नहीं है, और जब जनता का मत शामिल नहीं है तो इसी आधार पर नेपाल सरकार ये कहती है कि भैया जो 1860 से लेकर के 1990 तक की स्थिति की आप बात कर रहे हैं, दरअसल अब नेपाल एक स्वतंत्र और लोकतांत्रिक राष्ट्र है और उस समय जो बातें थीं राजतंत्र था जिसमें लोगों का कोई भी मत शामिल नहीं था, अर्थात जनता उसमें निर्णय उस निर्णय में भागीदारी नहीं निभा रही थी, निर्णय में जनता की कोई भागीदारी नहीं थी। ये बात उनके तरफ से सही है। लेकिन जो सरकार थी, जब आप किसी देश के साथ समझौता करते हैं तो समझौता किसी सरकार से, किसी राजा से या किसी देश के प्रतिनिधि से ही होती है। तो उस समय जो देश का राजा था, अर्थात नेपाल का राजा था, उसके साथ समझौता था। भारत का पक्ष ये है, हम और हम उसको आधार मानते हैं। यहाँ पर बात ये आती है कि भारत क्या कहता है। भारत ये कहता है कि भारत 1860 से अभी तक सीमा रेखा का विरोध नहीं हुआ, आज क्यों हो रहा है? होता है ना, गांव में भी झगड़े में होता है। पहले तो मैंने यहाँ पर बैल बांध दिया था, तब तो आपने विरोध नहीं किया था, आज आप विरोध कर रहे हो, मैं बांध रहा हूँ इसलिए ये क्षेत्र मेरा है। ठीक है, अब इसका मतलब थोड़ा सा आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। 1860 से अभी तक कोई भी सीमा रेखा को लेकर के विवाद नहीं हुआ था, अब ये स्थिति क्यों आ रही है? इनका ये कहना है कि पूर्व स्थिति बहाल करना जो चाहता है नेपाल वो अतार्किक है, अब ये स्थिति नहीं हो सकती क्योंकि हम काफ़ी आगे चल चुके हैं। सैन्य चौकियां और आधारभूत ढांचे का निर्माण कालापानी क्षेत्र में किया जा चुका है और वो भारत के लिए महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा जरूरी है। लोकतांत्रिक सरकार स्थापित होने के बाद भी जो इनका दावा है कि 1990 तक यहाँ पर 1860 से लेकर के 1860 से लेकर के 1990 तक यहाँ पर राजतंत्र था। उसके बाद फिर 2006 में विरोध प्रदर्शन एक लंबे समय से चल रहा था। 2008 की बात आती है, लोकतंत्र की स्थापना, चुनाव हुआ, लोकतंत्र की स्थापना हुई। 2015 की बात करें तो यहाँ पर संविधान संविधान बना और संविधान लागू हुआ। अब लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था की हम बात करें, इनका ये कहना है कि जब इस दौरान वहाँ पर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था स्थापित हुई तब तो किसी ने विरोध नहीं किया। आप ये कह रहे हैं कि 1860 से लेकर के 1990 तक, उसके बाद जब लोकतांत्रिक सरकार आई तो उसको विरोध तो करना चाहिए, लेकिन तब भी विरोध नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि आप जो बातें कह रहे हैं वो निराधार है और अतार्किक है। भारत ने कहाँ पर चूक की या भारत की तरफ से गलती कहाँ पर हुई? जैसा कि मैंने पहले ही बताया, भारत और चीन जो लिपुलेख समझौता 2015 में हुआ था, इस समझौते को ध्यान में रखते हुए इन देशों ने, खास करके भारत ने, नेपाल की चिंताओं का स्पष्ट उल्लंघन किया और न ही नेपाल को विश्वास में लिया और न ही नेपाल से इस बात को लेकर के चर्चा किया। जो मानसरोवर तीर्थ यात्रा है, उस वो मार्ग पहले कहाँ से जाता था? पहले वो मार्ग सिक्किम से होकर के जाता था। अब इस मार्ग को बदल दिया गया, अर्थात नवीनीकृत किया गया। इस बात को लेकर के नेपाल और चिढ़ा हुआ है। नेपाल से परामर्श नहीं किया गया, ये बार-बार नेपाल कह रहा है। ठीक बात है। वर्तमान स्थिति क्या है अब इसको समझ लेते हैं। नेपाल का संशोधित मानचित्र 2020 में जारी हुआ और इस संशोधित मानचित्र में नवंबर 2019 में भारत ने जारी किया था और उसके विरोध में नेपाल ने यहाँ पर 2020 में जारी किया। अच्छा, यहाँ तक तो बातें समझ में आ गई। मानचित्र में जो तीन क्षेत्र थे, कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, तीनों को नेपाल ने शामिल कर दिया। भारत ने विरोध किया और उन्हीं सब बातों को लेकर के, कुछ और बातों को लेकर के विरोध प्रदर्शन हुआ और मधेसी आंदोलन भी हमें जानने और समझने को मिलता है। मधेसी अर्थात नेपाल के मध्य क्षेत्र में निवास करने वाले लोगों को मधेसी कहा जाता है। ठीक है, अब ब्लॉकेज की स्थिति भी देखी गई, जिससे वहां पर खाद्यान्न समस्या भी देखी गई, कुछ वस्तुओं की कीमतें बढ़ गईं। मैंने आपको पहले भी बताया कि लगभग बासठ प्रतिशत के करीब जो यहाँ पर आयात निर्यात होता है, आर्थिक गतिविधियां, उसके लिए वो भारत पर निर्भर है। तो अगर भारत की तरफ से कोई भी ब्लॉकेज होता है, अर्थात आ, कोई भी ब्लॉकेज अगर किया जाता है, स्वाभाविक सी बात है कि नेपाल में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन और खाद्य मुद्रास्फीति से लेकर के जिन वस्तुओं की ब्लॉकेज होती है, मतलब रोड ब्लॉक हो रहा है, अर्थात सप्लाई चेन बाधित हो रही है, और सप्लाई चेन बाधित होने का मतलब ये है कि वहाँ पर उन वस्तुओं से संबंधित लगभग क्राइसिस की स्थिति होगी।
तो वो स्थिति देखा गया। हालांकि भारत ने ये कहा कि भैया ये मैंने नहीं करवाया है, अघोषित रूप से चाहे घोषित रूप से ये हो रहा है, ठीक बात है। भारत ने ये कहा कि जो ये मानचित्र आपने जारी किया है, और मानचित्र न केवल जारी किया गया, ये संशोधन का भी प्रस्ताव दर्ज किया गया। अगर ऐसा कर दिया जाता तो फिर भारत का विरोध भी यहाँ पर बेकार जाता। भारत ने इसका विरोध किया। वर्तमान स्थिति ये है कि ये तीनों क्षेत्र जो लिम्पियाधुरा, कालापानी और लिपुलेख है, ये भारत के नियंत्रण में है। अभी भी इसको लेकर के विवाद की स्थिति बनी हुई है। नेपाल दावा करता है कि भैया ये क्षेत्र मेरा है, मुझे दे दो। अभी कोई समाधान नहीं निकला है। समाधान के दोनों देशों के मध्य कौन-कौन से प्रयास किए हैं, किए गए हैं? नेपाल द्वारा कालापानी पर आधिकारिक दावा उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया। यहाँ पर ये पर है, ठीक है, ये पर है, उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया। प्रधानमंत्री स्तर की वार्ता दोनों देशों के मध्य वर्ष 2000 में हुई। सीमांकन पर सहमति बनी कि इस क्षेत्र का सीमांकन किया जाएगा वर्ष 2002 में, लेकिन इस पर कोई काम नहीं हुआ, अर्थात इसका समाधान नहीं निकला। अब भारत नेपाल संबंधों के महत्व की बात करें तो महत्व के कई बिंदु हैं। यहाँ पर ध्यान ये भी रखना है कि अभी कुछ समय पहले भारत के और नेपाल के मध्य एक झड़प की स्थिति देखी गई थी, उसमें कुछ सिपाही शहीद हो गए थे, हम शहीद ही कहते हैं। तो वो स्थिति क्यों उत्पन्न हो रही है? दरअसल चीन का हाथ है नेपाल के सिर पे। स्वाभाविक सी बात है कि उसके दम पर, कहते हैं ना, कई बार आप लोगों ने देखा होगा ग्रामीण क्षेत्रों में या आप दोस्ती यारी में भी देखे होंगे, अपने आप पास पड़ोस में भी देखे होंगे कि तुम किसके बल पे उछल रहे हो ये मैं जानता हूँ। भारत को भी ये पता है कि नेपाल अगर उछल रहा है तो किसके दम पर उछल रहा है। और जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि नेपाल की विदेश नीति का आधार ही यही है कि जो मजबूती स्थिति में हो या जो आगे है उसको खुश रखने की कोशिश करो। स्वाभाविक सी बात है कि भारत के मुकाबले चीन आगे है, इस संदर्भ में वो खुश रखने की कोशिश कर रहा है। सांस्कृतिक संबंध की बात करें तो नेपाल स्थित है कहाँ पर? नेपाल में स्थित है लुम्बिनी। और लुम्बिनी किसका जन्म स्थान है? गौतम बुद्ध का। और गौतम बुद्ध किससे संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक माने जाते हैं। स्वाभाविक सी बात है कि बौद्ध धर्म के जितने भी धार्मिक स्थल हैं उन धार्मिक स्थलों में से एक है, इसलिए ये धार्मिक दृष्टि से हमारे लिए भी महत्वपूर्ण है, नेपाल के लिए भी महत्वपूर्ण है। हम सांस्कृतिक महत्व की बात कर रहे हैं। बौद्ध धर्म पवित्र स्थान है।
दोनों देशों की खुली सीमा है, अर्थात भारत और नेपाल की निर्बाध आवाजाही होती है, नागरिकों की आवाजाही होती है। विवाह और पारिवारिक संबंध, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, इसी के आधार पर मैंने कहा कि रोटी बेटी का संबंध है। नेपाल में हिंदू धार्मिक स्थलों की बात करें तो काठमांडू स्थित पशुपतिनाथ मंदिर है और पशुपतिनाथ मंदिर के री इनोवेशन के लिए वहाँ पर कुछ डेवलप करने के लिए, सुधार कार्यों के लिए भारत ने आर्थिक सहायता भी दिया था, तो ये भी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर ऐतिहासिक महत्व की बात करें तो भारत नेपाल संधि हुआ था 1950 में। शांति और मित्रता के बावजूद विशेष संबंधों को ये आधार प्रदान करता है। मुक्त आवाजाही पर सहमति बनी थी इसी संधि के तहत। व्यवसायों हेतु राष्ट्रीय व्यवहार व्यवहार स्थापित किया गया था। इसका मतलब ये था कि एक बार आयात किए जाने के बाद विदेशी वस्तुओं को घरेलू सामानों से अलग नहीं माना जाएगा भारत में या नेपाल में। ठीक है, यहाँ तक बातें समझ में आ गई। कुछ और बातें यहाँ पर आर्थिक महत्व की देखें तो जैसा कि हमने पहले भी कई बार बात कर लिया कि बासठ प्रतिशत जो आर्थिक गतिविधियां हैं वो भारत के रास्ते संचालित करता है। कौन? नेपाल। नेपाल सीमा साझा करता है इन सभी राज्यों से। ये राज्य हम पहले भी मैप में देख चुके हैं। सांस्कृतिक आर्थिक आदान प्रदान इसी से और ज़्यादा मजबूत होते हैं क्योंकि एक लंबी सीमा भी है और सीमा लगभग 1800 से अधिक है और उसी सीमा के आधार पर दोनों देशों के संबंध और ज़्यादा मजबूत होते हैं। सामरिक महत्व की बात करें तो जैसा कि हमने पहले ही बात कर लिया कि नेपाल भारत और चीन के मध्य बफर स्टेट के रूप में काम करता है, तो कोई भी अगर अशांति नेपाल में होती है तो भारत उससे प्रभावित होगा और वहाँ पर अगर कोई अशांति या कुछ भी ऐसा असंतुलन देखने को मिलता है, चाहे राजनीतिक हो या चाहे आक्रमण हो, बाह्य आक्रमण हो या आंतरिक विद्रोह की स्थिति हो, उससे भारत प्रभावित होगा ही होगा। तो भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा हेतु नेपाल का सामरिक महत्व है। संभावित आक्रमण के लिए बफर स्टेट के रूप में काम करता है, हमने पहले ही बात कर ली। कुछ और बातें यहाँ पर दोनों देशों के बीच सहयोग के क्षेत्र कौन-कौन से हैं, तो व्यापार और अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में दोनों सहयोग करते हैं। भारत नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है और यहाँ से अर्थात भारत से नेपाल को रेमिटेंस बहुत ज़्यादा जाता है, मतलब सबसे ज़्यादा रेमिटेंस नेपाल को भारत से ही जाता है। रेमिटेंस का मतलब क्या होता है, जब किसी देश के नागरिक किसी दूसरे देश में जाकर के कार्य करते हैं और वहाँ से अपने देश में अपने परिवार को जो पैसा वो भेजते हैं उसे रेमिटेंस कहते हैं इकॉनमी की भाषा में।
यहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ जाता है। विदेशी निवेश का भी भारत सबसे बड़ा स्रोत है, अर्थात नेपाल में विदेशी निवेश का। फर्म में विनिर्माण सेवाओं, बैंकिंग सेवा, बीमा, शुष्क बंदरगाह की बात करें, बिजली क्षेत्र, पर्यटन आदि क्षेत्रों में कार्य कर रहा है। लगातार भारत और नेपाल इस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। कनेक्टिविटी की बात करूं तो कनेक्टिविटी भारत विभिन्न संपर्क कार्यक्रम चला रहा है, जिससे भारत और नेपाल के मध्य कनेक्टिविटी अर्थात जुड़ाव बेहतर हो सके। संपर्क बढ़ाने और आर्थिक विकास के लिए यह ज़रूरी है। कौन कौन से हैं तो इलेक्ट्रिक रेल ट्रैक का निर्माण किया जा रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे रक्सौल से लेकर के काठमांडू तक के लिए ये किया जा रहा है और इसे बढ़ाने की भी बात कही गई है कि काठमांडू से इसे जोड़ना है। इसके अलावा विकास सहायता की बात करें तो भारत अलग-अलग माध्यमों से, अलग-अलग तरीकों से इन यहाँ पर अर्थात नेपाल में अवसंरचना निर्माण में विकास कार्यों में सहयोग करता है। भारत बुनियादी ढांचे के निर्माण हेतु लगातार सहायता करता आया है, अभी भी सहायता कर रहा है। नेपाल को विकास में सहायता करता है। अगर किसी देश में अवसंरचना का विकास होता है, इसका मतलब ये है कि वहाँ पर लॉजिस्टिक बेहतर होगा। पहले हम अवसंरचना की बात कर लेते हैं। सड़क अवसंरचना, परिवहन से संबंधित जितनी भी बातें हैं जो आर्थिक विकास में सहायक होते हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। यदि अवसंरचना का विकास तीव्र होगा और बेहतर होगी अवसंरचना की स्थिति, इसका मतलब ये है कि उस देश का आर्थिक विकास होगा। तो नेपाल में भारत ने क्या किया है, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, जल संसाधन के क्षेत्र में कार्य किया है, विकास के क्षेत्र में, शिक्षा, ग्रामीण और सामुदायिक विकास के क्षेत्र में काम किया है। पंचेश्वर जो बहुउद्देशीय परियोजना है उसके लिए भारत काम कर रहा है। अरुणा नदी पर जो बांध बनाया जा रहा है, भारत उसके लिए सहयोग कर रहा है। तो विकास हेतु सहायता भारत प्रदान कर रहा है। रक्षा क्षेत्र में बात करें तो भारतीय सेना में जो गोरखा रेजिमेंट है वो आंशिक रूप से, आप आंशिक रूप से कह सकते हैं, नेपाल के जो पहाड़ी क्षेत्र के या पहाड़ी जिले हैं उन जिलों से इन गोरखा रेजिमेंट या गोरखा लोगों को अपनी सेना में भारत स्थान देता है। तो इससे बड़ी बात नेपाल के लिए कुछ भी नहीं हो सकती। तो यहाँ पर देखें, क्योंकि जब रेजिमेंट की बात आती है तो यहाँ पर देश की सुरक्षा की बात आ जाती है। नेपाल के पहाड़ी जिलों से ये भर्ती किया जाता है। दोनों देशों के मध्य एक सैन्य अभ्यास भी किया जाता है जिसका नाम है सूर्य किरण। तो यह रक्षा क्षेत्र में सहयोग हम देखेंगे। साथ ही साथ सांस्कृतिक सहयोग की बात करें तो तीन सिस्टर सिटी समझौता हुआ है, दोनों के मध्य समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है। ये किन किन शहरों को जोड़ता है तो देखिए काठमांडू से वाराणसी, लुम्बिनी से बोध गया भारत में, जनकपुर से अयोध्या। और इसी चीज़ को मैंने कहा था कि जनकपुर से अयोध्या नेपाल को लीगली भारत को गाली देने का अधिकार है। भारतीय समुदाय की बात करें तो बड़े पैमाने पर भारत के लोग भी नेपाल में जाकर के व्यापार करते हैं, व्यवसायी के रूप में, व्यापारी के रूप में, डॉक्टर, इंजीनियर और मजदूर के रूप में भी वहाँ पर विभिन्न निर्माण कार्यों में सहायता देते हैं, निर्माण कार्यों में योगदान देते हैं, अपनी सेवाएं देते हैं। वहाँ से भारत को भी रेमिटेंस की प्राप्ति होती है। बहरहाल बहुपक्षीय साझेदारी की बात करें, जितने भी बहुपक्षीय मंच हैं, अर्थात बहुपक्षीय मंच का मतलब अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की बात की जा रही है, वहाँ पर भी भारत और नेपाल जुड़े हुए हैं। कौन-कौन से हैं, देखिए एक सहयोग की बात हो रही है, बहुपक्षीय मंच की बात हो रही है। यहाँ पर सहयोग की बात तो BBIN की हम लोगों ने बात कर लिया, बांग्लादेश, भूटान, भारत और नेपाल। बिम्स्टेक में दोनों देश हैं। ये क्या है, बहुपक्षीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल, इसमें दोनों ही सदस्य देश हैं। गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक आ, आपने देखा था, आपने लोगों ने पढ़ा भी होगा कि पूरा विश्व विचारधारा के आधार पर दो खेमों में बट गया था। एक खेमे का नेतृत्व अमेरिका कर रहा था और दूसरे खेमे का नेतृत्व यूएसएसआर अर्थात सोवियत संघ कर रहा था या सोवियत यूनियन कर रहा था। एक साम्यवादी और एक पूंजीवादी विचारधारा का समर्थन कर रहे थे। इन सबसे अलग, चूंकि भारत एक नौ स्वतंत्र राष्ट्र था, तो नौ स्वतंत्र राष्ट्र होने के नाते भारत गुटनिरपेक्षता की नीति को अपनाया, जिसे संक्षेप में नैम कहते हैं, उसमें नेपाल भी शामिल है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो दो ध्रुवीय विश्व था वो खत्म हो गया है तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन भी खत्म हो गया है, इसकी प्रासंगिकता अभी भी है, वो किसी हम सेपरेट वीडियो में बात कर लेंगे। सार्क क्षेत्रीय सहयोग के लिए दक्षिण एशियाई मंच संघ, इसमें भी भारत और नेपाल दोनों ही शामिल हैं। कुछ और बातें यहाँ पर देखेंगे। सैटेलाइट कैंपस की स्थापना भारत कर रहा है। भारत की ये पेशकश है कि रूपंदेही में आईआईटी का एक उपग्रह परिसर भारत स्थापित करना चाहता है, भारत स्थापित करेगा, इस क्षेत्र में भारत सहयोग कर रहा है। सीमा पार रेल लिंक की बात करूं तो इसमें क्या किया गया है, जयनगर कहां पर है, बिहार से लेकर के कुर्था नेपाल तक 35 किलोमीटर रेल लिंक की बात हुई है। इसका विस्तार ये कहा गया है कि आगे हम विस्तार करके कहां तक ले जाएंगे, बीजलपुरा से लेकर के वर्दीवास तक इस रेल लिंक को ले जाया जाएगा। तो इससे संबंधित लगभग भारत और नेपाल के संबंधों से संबंधित संक्षेप में हम लोगों ने एक लगभग प्रारूप देख लिया और इसमें क्या-क्या बातें शामिल थी उन सभी बातों पर हम लोगों ने चर्चा कर लिया। ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है, आईआर का विषय है और आईआर से जोड़ करके आप देखेंगे, मुख्य परीक्षा से जोड़ करके देखेंगे किन किन क्षेत्रों में सहयोग कर रहे हैं और सहयोग के साथ साथ किन किन क्षेत्रों में दोनों देशों के मध्य विवाद की स्थिति देखी जाती है। तो आज के सेशन में हम लोगों ने दोनों देशों के संबंधों को समझा, कहाँ कहाँ पर विवाद की स्थिति है और कहाँ कहाँ पर दोनों देश एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं, विवाद का कारण क्या है और उससे संबंधित सभी पहलुओं को हम लोगों ने देखा, समझा।
आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही। अगली क्लास में हमारी मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। जाने से पहले एक छोटी सी सूचना आप लोगों के लिए यह है कि आपके जो कमेंट हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमारा मनोबल बढ़ाते हैं। आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट के माध्यम से हमारा मनोबल बढ़ाने का काम करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो का लाभ उठाएं। Thank you, thank you for watching.